हेलो दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में भूगोल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर। आज के लेसन की शुरुआत करेंगे, लेसन को पूरा देखिएगा। अगर वीडियो की जानकारी पसंद आती है तो अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। ये सभी ऐसे प्रश्न हैं भूगोल के जो परीक्षाओं में बार बार पूछे जाते हैं और आपको पता होना चाहिए। आइए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। कंचनजंगा भारत के किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों सिक्किम में। अगला क्वेश्चन, भारत की सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा अरावली पर्वत। दोस्तों आपको हम वीडियो में वन लाइनर क्वेश्चंस बताएंगे जिससे आपका समय बचेगा और आपको ज़्यादा ज्ञान प्राप्त हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन, सबसे बड़ा ग्लेशियर कौन सा है? सियाचिन ग्लेशियर। चौथा क्वेश्चन, हिमालय के सर्वोच्च शिखर की ऊंचाई कितनी है? 8850 मीटर। परीक्षाओं में पूछा गया है। पांचवा क्वेश्चन, कौन सी पहाड़ी नर्मदा और ताप्ती नदियों के बीच में है? सतपुड़ा की पहाड़ियां। ठीक है। अगला क्वेश्चन है, खैबर दर्रा कहाँ स्थित है? पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में क्या स्थित है? खैबर दर्रा। सातवां क्वेश्चन, पालधार दर्रा किन दो राज्यों को जोड़ता है? केरल और तमिलनाडु। नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? उत्तराखंड में। इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? उत्तराखंड में। किस नदी के किनारे पर प्रसिद्ध महाकालेश्वर मंदिर है? नर्मदा नदी के किनारे। अगला क्वेश्चन है, किस स्थान पर भागीरथी और अलकनंदा मिलकर गंगा का निर्माण करती हैं? देवप्रयाग में। तिब्बत में मानसरोवर झील के पास कौन सी नदियां निकलती हैं? तो यहाँ पे देखिए, सतलज, सिंधु, ब्रह्मपुत्र, ये तीन नदियां तिब्बत में मानसरोवर झील के पास निकलती हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सी नदी बांग्लादेश में जमुना के नाम से जानी जाती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ब्रह्मपुत्र। शुष्क भूमि के लिए सर्वाधिक उचित फसल कौन सी है? तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा मूंगफली। ठीक है, मूंगफली शुष्क भूमि के लिए सर्वाधिक उचित फसल है। अगला क्वेश्चन, उदयपुर की जवारा खाने किस खनिज के उत्खनन के लिए प्रसिद्ध हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा जस्ता। प्रायद्वीपीय भारत का कौन सा तट शीत ऋतु में अधिकतम वर्षा प्राप्त करता है? तो यहाँ सही आंसर हो जाएगा कोरोमंडल तट।
अगला क्वेश्चन दोस्तों, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करते चलिए, जहां भी आपका स्टडी ग्रुप है। ये सभी ऐसे प्रश्न हैं जो परीक्षाओं में बार बार पूछे जाते हैं। खनिज पदार्थों की दृष्टि से कौन सा भारतीय क्षेत्र अधिक समृद्ध है? छोटा नागपुर पठार। अगला क्वेश्चन है, टिहरी बांध को किस नदी से जल प्राप्त होता है? भागीरथी से। भागीरथी नदी से टिहरी बांध को जल प्राप्त होता है। अठारहवां क्वेश्चन, भारत में निम्न में से कौन सी वनस्पति प्रमुख है? तो यहाँ सही आंसर हो जाएगा पतझड़ वन। अगला क्वेश्चन, भारत के पश्चिमी घाट पर्वतीय क्षेत्र में निम्न में से किस प्रकार की वनस्पति पाई जाती है? सदाबहार। किस तिथि को दिन और रात बराबर होते हैं? तेईस सितंबर। ये भी परीक्षा में आया हुआ क्वेश्चन है। ठीक है, तेईस सितंबर को दिन और रात दोनों बराबर होते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस नदी को वृहद गंगा के नाम से भी जाना जाता है? गोदावरी को। कौन सी नदी अपना मार्ग बदलने के लिए प्रसिद्ध है? कोसी नदी। ठीक है, कोसी नदी अपना मार्ग बदलने के लिए प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन है, कौन सी नदी कपिल जलधारा प्रपात का निर्माण करती है? नर्मदा। कौन सी नदी ओडिशा में शोक कही जाती है? ओडिशा का शोक कौन सी नदी कही जाती है? ब्राह्मणी नदी। किस नदी पर सबसे लंबा सड़क पुल बना है? गंगा। ये सभी प्रश्न आपको पता होने चाहिए अगर आप प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो। कौन सी नदी विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली बनाती है? ब्रह्मपुत्र। अगला क्वेश्चन, नर्मदा नदी का अधिकांश भाग भारत के किस राज्य में बहता है? <clears throat> Madhya Pradesh में। ठीक है, मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी का अधिकांश भाग भारत में बहता है। कौन सी नदी पर भारत व पाकिस्तान का जल समझौता हुआ है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सिंधु नदी। सिंधु समझौते के अनुसार भारत सिंधु नदी के कितने प्रतिशत जल का प्रयोग करता है? बीस प्रतिशत। ठीक है, कौन सी नदी भारत के केवल जम्मू कश्मीर राज्य से होकर बहती है? तो यहाँ सही आंसर हो जाएगा सिंधु नदी। सिंधु नदी भारत में केवल जम्मू कश्मीर राज्य से होकर बहती है। दामोदर नदी कहाँ से निकलती है? छोटा नागपुर के पठार से। अगला क्वेश्चन, किस प्रकार की मिट्टी के लिए न्यूनतम उर्वरक की आवश्यकता होती है? तो यहाँ पे सही आंसर होने वाला है जलोढ़ मिट्टी।
भारत के समस्त स्थल भाग का कितना प्रतिशत जलोढ़ मिट्टी से आच्छादित है? तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा चौबीस प्रतिशत। दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। आज मैंने आपको बताया भूगोल से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चंस, जो क्वेश्चन हमेशा परीक्षाओं में पूछे जाते हैं और आपको पता भी होना चाहिए जीके के तौर पे। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा हमेशा की तरह। आपका कोई सुझाव है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम सभी का कमेंट चेक करते हैं। अपने दोस्तों के साथ भी हमेशा की तरह शेयर कर दीजिए जहाँ भी आपका स्टडी ग्रुप है। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो डेली इस प्रकार की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबा दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और इम्पॉर्टेंट वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। वीडियो को पूरा देखे, देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।